नमस्कार, आप देख रहे हैं jarp Media और मैं हूं Abhishek Mishra. देखिए, Siwan Lok Sabha सीट की बात करेंगे। Siwan Lok Sabha सीट पर क्या होने जा रहा है? एनडीए गठबंधन का उम्मीदवार तय है। जेडीयू की यह सिटिंग सीट थी और यहां से कविता सिंह का टिकट काटकर नीतीश कुमार ने विधायक रमेश, पूर्व विधायक रमेश कुशवाहा की पत्नी विजया लक्ष्मी को टिकट दिया है। तो वो एनडीए की उम्मीदवार हैं, लेकिन इंडिया गठबंधन का उम्मीदवार कौन होगा? आरजेडी की लिस्ट सामने आई, लेकिन उस लिस्ट में सीवान नहीं था। Lalu Yadav ने सीवान पर अभी पेच क्यों फंसा रखा है? Lalu Yadav ने अभी सीवान पर सस्पेंस क्यों खत्म नहीं किया है? और क्या Siwan Lok Sabha सीट पर Lalu Yadav कोई किसी सरप्राइज के मूड में है? देखिए, सीवान जिसको गढ़ माना जाता रहा है आरजेडी का भी, और जिनकी वजह से ये गढ़ रहा है आरजेडी का, पूर्व सांसद शहाबुद्दीन जो इस दुनिया में अब नहीं है, उनकी पत्नी हिना शहाब ने 2019 का लोकसभा चुनाव आरजेडी के टिकट पर लड़ा, वो हार गई और इस बार वो निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं। हिना शहाब ने आरजेडी की Lalu Yadav की टेंशन बढ़ा रखी है, उन्होंने Lalu Yadav की चिंता बढ़ा दी है यह कहकर कि वो RJD में नहीं जाएंगी, वो आरजेडी के टिकट पर चुनाव नहीं लड़ेंगी। जब Lalu Yadav ने अपनी सारी सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया और Siwan Lok Sabha सीट पर उम्मीदवार के नाम का ऐलान नहीं किया, तो लगा कि हिना शहाब की वापसी हो सकती है और ये टिकट उनके लिए रोका गया है और इसीलिए आरजेडी ने अपने उम्मीदवार का उम्मीदवार के नाम का ऐलान Siwan Lok Sabha सीट से नहीं किया है। लेकिन हिना शहाब अब खुद ही कह रही हैं कि आरजेडी में वो नहीं जाएंगी, वो आरजेडी के टिकट पर चुनाव नहीं लड़ेंगी, निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी। तो जाहिर तौर पर मामला साफ है कि हिना शहाब की आरजेडी में वापसी नहीं होने जा रही है, उनका नाता टूट गया है तो टूट गया है। अब सवाल यह है कि Siwan Lok Sabha सीट पर Lalu Yadav चाहते क्या हैं? देखिए, जो बात सामान्य तौर पर नजर आती है वो ये है कि हिना शहाब की वापसी अगर नहीं होगी तो फिर Lalu Yadav Avadh Bihari Chaudhary को टिकट देंगे, जो Siwan Lok Sabha सीट से सबसे बड़े दावेदार हैं, सबसे मजबूत दावेदार हैं, बिहार में विधानसभा के अध्यक्ष रहे हैं, आरजेडी के पुराने नाता हैं, आरजेडी से उनका पुराना नाता है और Siwan Lok Sabha सीट पर उनका अच्छा खासा प्रभाव भी है। लेकिन और Avadh Bihari Chaudhary अपने क्षेत्र में कहा जा रहा है कि दावा भी करते फिर रहे हैं कि उनको टिकट मिल गया है, वो आरजेडी से के टिकट पर लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे, Siwan Lok Sabha क्षेत्र से। लेकिन इस पूरे मामले पर Lalu Yadav की चुप्पी, इस पूरे मामले पर Lalu Yadav का अपने पत्ते न खोलना और पूरी अपनी उम्मीदवारों की लिस्ट से Siwan सीट के उम्मीदवार को गायब कर देना, उस पर कोई फैसला न लेना, ऐसा लगता है कि Lalu Yadav किसी सरप्राइज के मूड में हैं, Lalu Yadav चौंकाने के मूड में हैं। तो दो बातें हो सकती हैं। एक बात कि Siwan Lok Sabha सीट पर माना जा रहा है कि Avadh Bihari Chaudhary उम्मीदवार होंगे, तो हो सकता है वो उम्मीदवार न हो, किसी दूसरे उम्मीदवार को Lalu Yadav मैदान में उतारना चाहते हों, या फिर यह हो सकता है कि किसी सीट की अदला बदली Lalu Yadav चाहते हैं, चाहते हों और इसीलिए उस सीट पर अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान Lalu Yadav ने नहीं किया है और अपने सहयोगी दल से वो Siwan सीट की अदला बदली कर सकते हैं। इस बात की गुंजाइश भी नजर आ रही है। और Lalu Yadav ने अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान नहीं किया है Siwan Lok Sabha सीट से, तो उसके एक मायने यह भी निकाले जा रहे हैं कि वो मैसेज देना चाहते हों लोगों में कि देखिए हमने Heena Shahab को छोड़ा नहीं है, हमने उनके लिए अपना टिकट बचा कर रखा, हमने उस पर ऐलान नहीं किया, Heena Shahab ने आरजेडी को छोड़ा है, तो इस तरह की बातचीत हो रही हो। लेकिन जो और भी कई खेल नजर आ रहे हैं, Lalu Yadav के क्या मन में चल रहा है वो तो Lalu Yadav जाने, लेकिन इस बात की गुंजाइश भी है कि Lalu Yadav या तो उम्मीदवार दूसरा देना चाहते हैं, Avadh Bihari Chaudhary की जगह कोई नया उम्मीदवार दे सकते हैं, कोई दूसरा उम्मीदवार दे सकते हैं, सरप्राइज दे सकते हैं, नहीं तो वो सीटों की अदला बदली भी हो सकती है, या हो सकता है Avadh Bihari Chaudhary ही उम्मीदवार हों। लेकिन इस बात की गुंजाइश नजर आ रही है कि Lalu Yadav Siwan सीट पर कोई ऐसा खेल करने के मूड में है जो एक तरह से सरप्राइजिंग हो, जो जो हैरान कर दे। बहुत बहुत धन्यवाद।